हेलो लेडिज जेंटलमेंट, माइनेम इस अंकित रावत एंड यू आर वाचिंग माई काड लैब दोस्तों वैसे तो भारतिय बजार में इस वक्त काफी सारी प्रीमियम हैच बैक्स अवेलवल है बट अगर बात करें सबसे ज्यादा बिकने वाली प्रीमियम हैच बैक्स की तो सबसे पहले नमबर पे आज आती है बलीनो और दूसरे नमबर पे आती है आईट्वेंटी और आज हम इनी दोनों गाडियों के बारे में चर्ष्टा करने वाले हैं कौन सी गाड़ी में क्या-क्या फीचर्स ओफर किये गए हैं किसमें कितना स्पेस है कौन-कौन से विरियंट्स और इंजन आपको ओफर किये गए हैं और बेस्ट वैल्यू फॉर मनी आपके लिए कौन सी गाड़ी होगी आज इस वीडियो में हम इसी टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले बात करते हैं डाइमाइंशन्स की दोनों ही गाड़ियां प्रीमियम हैजबैक सेक्नमेंट्स की हैं तो स्पेस आपको दोनों ही काड़ियों में काफी बहतर ओफर किया गया है एक नजर डालते हैं इनके फिगर्स पर आई 20 में आपको लेंथ 3995 mm की मिल जाती है विर्थ इसमें 1775 mm की, हाइट 1505 mm की पूर्ट स्पेस इसमें आपको मिलता है 311 लीटर्स का विल बेस आपको मिलेगा 358 mm का और कर्व वेट इसमें 1069 से लेके 1119 kg तक का देखने को मिल जाता है वहीं दूसरे हाथ में बलीनों की लेंद 3990 mm की विर्थ 1745 mm की, हाइट 1500 mm की, बूट 318 लीटर्स का विल बेस 2520 mm का और कर्व वेट की बात करें, तो 935 से लेके 960 kg का दिया गया है means i20 में आपको ज्यादा बेटर स्पेस प्रोवाइड किया गया है आप लोग अपनी स्क्रीन में देखके कंपेर भी कर सकते है हाला की 5 लीटर्स ज्यादा बूट स्पेस आपको बलीनों में देखने को मिलता है जो की बहुत ज्यादा बढ़ा डिफरेंस नहीं है बात करें कुछ ऐसे फीचर्स की जो आपको i20 में ओफर किये गए है तो सबसे पहले आजाता है LED प्रोजेक्टर विद कॉर्णरिंग लैंप्स LED टेल लैंप्स विद हैलोजन इंडिकेटर्स इलेक्रिक संरूफ डिजिटल इंस्टूमेंट क्लस्टर पुश बटन स्टार्ट एर प्यूरिफायर वायरलेस चार्जर आटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल क्रूस कंट्रोल रियर रेस इवेंट्स और्टो डिमिंग आयर वीम कूल्ड गलव बॉक्स 10.25 इंचेस का इंफोटेमेंट सिस्टम विद बॉस के प्रीमियम स्पीकर्स इंटिरियर में आपको ब्लैक एंड बेज का कॉंबिनेशन देखने को मिल जाता है हाड प्लास्टिक का यूज दोनों ही गाड़ियों में देखने को मिलेगा बट इसका कैबिन काफी स्पेशियस और फिट एंड फिनिश में काफी बहतर आपको बलीनों से देखने को मिलेगा साथ ही में इसमें आपको मिल जाती है Blue Ambient Slides जो की प्रोवाइट करती है इंटीरियर को एक प्रीमियम लुक तो अब बात करते हैं उन फिटर्स की जो हमको सिर्फ मारुति की भलीनों में ओफर किये गए है इसमें भी आपको सेम LED प्रोजेक्टर ही दिया गया है हालागी इसमें कॉर्णनिंग लैंप्स का फीचर मिसिंग मिलेगा इसके अलावा मिलती है इसमें आपको LED टेल लैंप्स विद हैलोजन इंडिकेटर्स हेड्स अप डिस्पले ऑटो दिमिंग आयर वीम क्रोज कंट्रोल रियर एसी वेंड्स पुश स्टार्ट बटन 360 डिगरी कैमरा आटोमेटिक क्लाइमिट कंट्रोल 9 इंच का इंफोटीमेंट सिस्टम विद आर्की में सराउंडेट साउंड सिस्टम और 60-40 स्प्लिट सीट तो ओवरॉल फीचर्स आपको i20 में ज्यादा ओफर किये गए हैं बट कुछ में फीचर्स जैसे की हेड्स अब डिस्प्ले 360 डिगरी कैमरा और 60-40 स्प्लिट सीट ये आपको i20 में बिसिंग मिलेंगे बात की जाए safety फीचर्स की तो दोनों ही गाड़ियों में आपको लगबख सेम फीचर्स ही ओफर किये गए हैं जैसे की ABS as standard ESP, EBD, Traction Control Hill Hold Assist, Six Airbags Engine Immobilizer Speed Sensing Door Lock Child Safety Lock जैसे तमाम फीचर्स दोनों ही गाड़ियों में ओफर किये गए हैं Global NCAP ने i20 को 3 स्टार रेटिंग दिये हैं जबकि Euro NCAP ने बलीनो को 3 स्टार ही दिये हैं Crash Test में Build Quality दोनों ही गाड़ियों की हम average मान सकते हैं कौन ज्यादा safe है ये बोलना अभी तोड़ा मुश्किल होगा हालाकि वेट तो i20 का ही ज्यादा है बट अगर आपका main concern safety है तो आप market में other options की तरफ जा सकते हैं आप उनको consider करेंगे तो वो आपके लिए बैतर option रहेगा खेर आगे बात करते हैं engine और transmission options की तो बलीनो में हमको सिर्फ एक engine option मिलता है जो की है 1.2 लीटर का naturally aspirated petrol engine जो की produce करता है 88.5 bhp की power 6000 rpm और 113 nm का torque 4400 rpm इसमें आपको 5-speed manual और AMT का option देखने को मिल जाता है transmission का option आपको offer किये गए है पहला आता है 1.2 liters का कपा engine जो की एक naturally aspirated 4-cylinder engine है और जो produce करता है 83 bhp manual में और 88 bhp ivt में 6000 rpm और 115 nm का torque 2400 rpm दूसरा इसमें जो engine आता है वो है वन लीटर का turbo petrol जो की एक 3-cylinder engine है और जो produce करता है 120 hp 6000 rpm और 172 nm का torque 4000 rpm अब बात करें इनके transmission options की तो 1.2 petrol में हमको सिर्फ manual 5-speed और ivt का option ही देखने को मिलता है इसमें proper automatic option आपको नहीं मिलेगा बात करें 1-liter turbo engine की तो इसमें हमको 6-speed IMT और 7-speed DCT offer किये गए हैं जिन लोगों को IMT के बारे में नहीं पता उनके लिए मैं बता दू IMT basically एक manual gearbox ही है बस इसमें आपको clutch नहीं दिया गया होता है ये उन लोगों के लिए best option होता है जिनको normal गाणिया पसंद है बट clutch से वो काफी परेशान रहते हैं और ऐसे में IMT उनके लिए एक बहतरीन option बन जाता है बात करें तीसरे और आखरी engine की तो Hyundai आपको i20 में एक diesel engine का option भी देता है जो कि 1.5-liter का CRDI 4-cylinder engine है जो कि produce करता है 100 bhp की power 4000 rpm पर और 240 Nm का torque 2750 rpm पर बट इसमें आपको खाली एक transmission देखने को मिलेगा जो कि है 6-speed manual transmission तो अब बात करते हैं किसके लिए कौन सी गाड़ी बहतर है अगर आपको एक diesel engine ही चाहिए तो आपके लिए एक ही option बच जाता है जो कि है Hyundai i20 और अगर आपको एक fun to drive experience चाहिए जो कि काफी पंची और powerful भी हो और अगर आपको budget की कोई दिक्कत नहीं है तो आपके लिए i20 का 1 liter turbo engine ही best है उसमें आपको ज्यादा space के साथ ज्यादा features भी provide किये गए हैं तो वो ऐसे में आपके लिए best option बन जाता है बट अगर आपको एक family oriented budget friendly yet reliable car चाहिए जो ज्यादा mileage भी दे पाए औ और resell value भी जिसकी ज्यादा बैतर हो तो definitely you should go with the all new Marty Suzuki Balan तो I hope आपके सारे confusion दूर होए होंगे इस वीडियो को देखके वीडियो पसंद आया हो तो एक लाइक जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा तो जल्दी मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ कर दो思ुँएगा करें ऋök juर्स चार लोहते हैं आपके सांधा करें एक जर ईक जरूर को ग्या कि उर एक ज़्पमार्वाभण में दोरूर विर फिरो का तोरूर होजळे एक जоч've got you already